Hello everyone, welcome to Exam Treasury. So आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं D U M A geography के बारे में। सो, जैसा कि आप लोग जानते हैं डी यू का स्पॉट एडमिशन का जो डेट है वो आ गया है और स्टूडेंट्स अब अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन geography एक ऐसा सब्जेक्ट है जो बहुत ही कम यूनिवर्सिटी में इसके सेंटर्स हैं और इसलिए स्टूडेंट परेशान भी हैं कि कहाँ कहाँ एडमिशन लिया जाए। सो, इस वीडियो में हम लोग बात कर लेंगे जो कैटेगरी वाइज जो डीयू के तरफ से जो वैकेंसी लिस्ट आई है कि कौन से कैटेगरी में कितने सीट्स वैकेंट हैं और इसके अकॉर्डिंग जो है स्टूडेंट फिर अप्लाई कर सकते हैं। So department of geography, geography अगर आपको पीजी geography करना है तो सिर्फ एक ही सेंटर है डिपार्टमेंट ऑफ geography जहाँ पे जो है पीजी कराया जाता है। सो, यहाँ पे आप पहला जो ये पाँच है ये आपका सी वन कैटेगरी होता है। सी वन सी वन वो होता है जो नॉन डी यू स्टूडेंट है, नॉन डी यू जिन्होंने डी यू से बी ए geography नहीं किया है। अगर आपने डी यू से बी ए geography के अलावा कोई दूसरा सब्जेक्ट भी किया है तब भी आप सी वन में ही आइएगा। सो, यहाँ पे देखने को मिलता है कि जो अनरिजर्व कैटेगरी है, यूआर में दो सीट वैकेंट है, ओबीसी में भी आपके दो सीट वैकेंट है। ये आ जाता है आपका शेड्यूल कास्ट का, तो शेड्यूल कास्ट में एक सीट वैकेंट है, शेड्यूल ट्राइब में जो है शेड्यूल कास्ट में आपके दो सीट वैकेंट है, शेड्यूल ट्राइब में एक सीट वैकेंट है और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में कोई भी सीट वैकेंट नहीं है। तो ये एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, जनरल कैटेगरी जो है ये आपका दो सीट वैकेंट है, दो सीट वैकेंट है आपका ओबीसी में, शेड्यूल कास्ट में दो सीट वैकेंट है, शेड्यूल ट्राइब में एक सीट है और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में कोई भी सीट नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे जो पांच वैकेंट आप यहाँ पे सीट्स देख रहे हैं ये वो सारे हैं जो सी टू कैटेगरी में आते हैं। सी टू का मतलब हो जाता है जिन्होंने डी यू से बी ए geography में ग्रेजुएशन किया है, तो उनके लिए एक सेपरेट सीट्स रिजर्व्ड होते हैं। तो यहाँ पे जनरल कैटेगरी में कोई सीट नहीं है, सीट ओबीसी में कोई नहीं है, शेड्यूल कास्ट में कोई नहीं है, सिर्फ एक सीट आपका शेड्यूल ट्राइब में वैकेंट है। सो, आप अगर अगर मैं फिर से बता दूं, जो सी वन कैटेगरी है, सी वन में आपका जनरल में जो है दो सीट है, ओबीसी की अगर हम बात करते हैं तो दो सीट हो जाता है, शेड्यूल कास्ट में भी दो सीट है और शेड्यूल ट्राइब में जो है आपका एक सीट वैकेंट हो जाता है। यहीं अगर हम बात करते हैं सी टू कैटेगरी की, जिन्होंने डी यू से ही ग्रेजुएशन किया है, तो जनरल कैटेगरी में जीरो सीट्स है, ओबीसी में भी आपके जीरो सीट्स है, शेड्यूल कास्ट में भी जीरो सीट्स है, शेड्यूल ट्राइब में आपका सिर्फ और सिर्फ एक सीट है और वहीं हम बात करते हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में तो इसमें भी जीरो सीट्स है।
सो, जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो मान लीजिए आप सी वन से बिलोंग करते हैं, तो आप जिस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितने सीट वैकेंट है, इस हिसाब से आप प्लान कर सकते हैं। अगर आपने ग्रेजुएशन अपना डीयू से ही किया है तो यहाँ पे आपको चेक करना पड़ेगा कि आप उस कैटेगरी में फॉल करते हैं कि नहीं। अगर शेड्यूल ट्राइब में है तो आप अप्लाई कीजिए, शेड्यूल ट्राइब के अलावा आप किसी और कैटेगरी में अप्लाई करना चाहते हैं तो फिर आपके लिए सीट वैकेंट नहीं है। सो, जितने भी कैंडिडेट हैं, बाकी अगर मान लीजिए दिल्ली यूनिवर्सिटी के अलावा कहीं और आपको एडमिशन लेना है, क्योंकि अभी कुछ कुछ यूनिवर्सिटीज़ के जो cutoff लिस्ट है वो आनी बाकी है, तो एग्ज़ाम ट्रेजरी की तरफ से पूरा काउंसलिंग प्रोवाइड किया जाता है। तो इसके लिए आपको 8448878849 पे कॉल या मैसेज करना है और आपको कंप्लीट डिटेल्स दिया जाएगा कि अभी कहाँ कहाँ एडमिशन प्रोसेस चल रहा है, आप कहाँ कहाँ अप्लाई कर सकते हैं। जितने कैंडिडेट जो 2025 के लिए अगर आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं तो एग्ज़ाम ट्रेजरी की तरफ से जो है प्रीवियस पेपर्स, क्वेश्चन बैंक, जो है टेस्ट सीरीज़, सब कुछ यूजीसी नेट पेपर सब कुछ आप प्रोवाइड किया जाता है, सो दैट आपका 100% प्रिपरेशन हो सके। तो फटाफट इस नंबर पे कॉल या मैसेज कीजिए और एडमिशन रिलेटेड कोई भी और क्वेश्चन है, क्वेरी है तो आप कॉल या मैसेज करके भी पूछ सकते हैं। So thank you and we wish you all the very best.